हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको नवरात्र का दूसरा दिन यानी ब्रह्मचारिणी माँ की कथा सुनाने जा रहा हूँ। हिंदू धर्म में नवरात्रि का पर्व बहुत ही पवित्र माना जाता है। सात अक्टूबर 2021 से नवरात्रि का पावन पर्व आरंभ हो चुका है। आठ अक्टूबर 2021 शुक्रवार को माँ ब्रह्मचारिणी की पूजा की जाएगी। माँ ब्रह्मचारिणी कौन है और इनकी पूजा का क्या महत्व है, आइए जानते हैं। शास्त्रों में माँ ब्रह्मचारिणी को माँ दुर्गा का विशेष स्वरूप माना गया है। नवरात्रि के दूसरे दिन माँ ब्रह्मचारिणी को समर्पित है। मान्यता है कि माँ ब्रह्मचारिणी की आराधना से तप, शक्ति, त्याग, सदाचार, संयम और वैराग्य में वृद्धि होती है और शत्रुओं को पराजित कर उन पर विजय प्रदान करती हैं। नवरात्रि के तृतीय दिवस पर विधि पूर्वक पूजा करने से माँ ब्रह्मचारिणी सभी मनोकामनाओं को पूर्ण कर जीवन में आने वाली परेशानियों को दूर कर देती हैं। माँ ब्रह्मचारिणी ने राजा हिमालय के घर जन्म लिया था। देव ऋषि नारद जी की सलाह पर उन्होंने कठोर तप किया ताकि वे भगवान शिव को पति स्वरूप में प्राप्त कर सकें। कठोर तप की वजह से उनका नाम ब्रह्मचारिणी पड़ा। भगवान शिव की आराधना के दौरान उन्होंने हजारों साल तक केवल फल फूल खाए और सौ वर्ष तक साग खाकर जीवित रहीं। कठोर तप से उनका शरीर कमजोर हो गया। माँ ब्रह्मचारिणी का तप देखकर सभी देवता ऋषि मुनि अत्यंत प्रभावित हुए और उन्होंने वरदान किया कि देवी आपके जैसा तप कोई नहीं कर सकता। आपकी मनोकामनाएं अवश्य पूरी होगी और भगवान शिव आपको पति स्वरूप में प्राप्त होंगे और ऐसा ही हुआ। देवी माँ ब्रह्मचारिणी को गुड़हल और कमल का फूल पसंद हैं, इसलिए उनकी पूजा में इन्हीं फूलों को देवी माँ के चरणों में अर्पित किया जाता है। माँ ब्रह्मचारिणी को मीठे में चीनी और मिश्री काफ़ी पसंद है, इसलिए माँ को भोग में चीनी, मिश्री और पंचामृत का भोग लगाना चाहिए। माना जाता है कि माँ ब्रह्मचारिणी को दूध और दूध से बने व्यंजन अति प्रिय होते हैं, इसलिए माँ ब्रह्मचारिणी को दूध से बने व्यंजनों का भोग लगा सकते हैं। मान्यता है कि इस भोग से देवी ब्रह्मचारिणी प्रसन्न हो जाती हैं। कहते हैं कि माँ ब्रह्मचारिणी व्रत के दिन इन्हीं चीज़ों का दान करने से लंबी आयु और सौभाग्य की प्राप्ति होती है। तो फ्रेंड्स, आपको ये कथा कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.